जो है उसको शुरू करेंगे चैप्टर का नाम है होम स्वीट होम और इसमें सबसे पहले मिक्की और मिनी कुछ बाते करें हैं हम वो देखते हैं मिक्की कह रहा है why are you mopping the floor मिनी let it try on its own तो मिक्की ने मिनी से कहा कि तुम फर्ष क्यों पहुँच रही हो उसे अपने तरीके से ही सुखने दो तो मिनी कहती है I don't want anyone to slip and get hurt on the wet floor वो कहती है कि मैं नहीं चाहती कि कोई भी गीले फर्ष पर फिसल जाए और उसे चोट लग जाए तो मिक्की कहता है I got you I will also go and tidy up my room मिक्की कहता है मैं समझ गया मैं अभी जाता हूँ और अपना कमरा यानि कि अपना room साफ करता हूँ मिनी कहती है That's good Our home should always be spick and span यानि हमारा जो घर है वो हमेशा बिलकुल अच्छा और साफ सुत्रा होना चाहिए पेवदवे में दिया है Do you throw garbage in the bin यानि कि क्या आप कच्रा एक डब्बे में फेंकते हैं तो हमने answer लिखा है Yes Number 2 Do you keep your toys and books at their proper place क्या आप अपने खिलोने और अपनी जो किताबे हैं उनको सही जगे पर रखते हैं तो Yes हम रखते हैं Number 3 Which is your favorite room in the house आपके घर में आपका जो favorite room है वो कौन सा है तो हमने लिखा है living room Need of a house We all need a house to live in It protects us from heat, cold and rain It also saves us from wild animals and thieves तो घर की जरूरत हमें घर की जरूरत क्यों है तो हम सब को जो है घर की एक जरूरत होती है उसमें रहने के लिए क्योंकि घर क्या करता है घर हमारी रक्षा करता है किसे तो घर हमें बचाता है heat, cold, rain और animals और thieves यानि की गर्मी, सर्दी, बारिश, जंगली, जानवर और thieves यानि की चोर या ऐसे जो खतरनाक लोग होते हैं उन सबसे जो है घर हमारी रक्षा करता है दो तरीके के घर होते हैं एक होता है कच्चा हाउस और दूसरा होता है पक्का हाउस कच्चा हाउस कच्चा हाउस आर वीक हाउस दे आर मेड़ अफ मार्ड, स्ट्रॉव, बाम्बू, एंड ड्राइ लीव्स दे आर स्मॉल एंड साइस तो हमें यहाँ पर पिक्चर दी हुई है और किसके पिक्चर है वो कच्चा हाउस की कच्चा हाउस जैसे कि उसका नाम ही बताता है वो होता है वीक हाउस तो कच्चा हाउस जो होता है वो एक वीक हाउस होता है क्योंकि वो किससे बनता है कच्चा हाउस बनता है माड, स्ट्रॉव, बाम्बू और ट्राइ लीव से यानि कि मिट्टी, बाम्बू, सूखी लकडियां और सूखे पक्तों से और यह जो कच्चा हाउस होता है यह छोटा होता है It is small in size Next जो हमें picture दियो यह वो है पक्का हाउस की पक्का हाउस are strong houses They are made up of bricks, cement, iron and steel तो पक्का हाउस जो होते वो strong हाउस होते यानि कि वो मजबूत होते क्योंकि वो किसे बनते हैं? इसलिए जो पक्का हाउस होते हैं वो बहुत strong होते है Different rooms in a house घर के अंदर जो अलग-अलग rooms होते हैं वो A house has different rooms They have different things and furniture in them They are used for different purposes like sleeping, cooking, bathing, relaxing, relaxing, etc तो एक घर में अलग-अलग rooms होते हैं और हर जो रूम है उसकी design और furniture भी अलग होता है क्योंकि उनका सभी का जो purpose होता है यानि कि हर रूम में जो अलग-अलग हम काम करते हैं उसके हिसाब से वहाँ पर design होता है और उसका furniture होता है और हम अलग-अलग रूमों में क्या-क्या करते हैं सोते हैं, खाना बनाते हैं, पढ़ते हैं, टीवी देखते हैं, ठीक है नहाते हैं इसलिए जैसे रूम सोते हैं वैसा ही उसका furniture और design होता है नेक्स्ट जो हमें picture दी हुई है, वो है living room की तो हमें जो picture दी हुई है, नेक्स्ट वो है living room living room यानि हमारे घर का जो living room होता है, जहां पर sofa होता है, टीवी होता है, painting होती है, lamps होते है तो वो हमारे घर का living room होता है, living room में हम क्या करते हैं, living room में पूरी family साथ में बैठती है, टीवी देखती है, बातें करती है, ठीक है तो वो होता है living room next जो picture है वो है kitchen की mother cooks food in the kitchen तो जो mother होती है वो kitchen में खाना बनाती है it has different utensils, refrigerator, oven, cupboard, crockery etc kitchen में क्या-क्या होता है kitchen में अलग-अलग तरह के बरतन होते है refrigerator होता है, oven होता है, cupboard होता है और crockery यानि की अलग-अलग type की जो plates होती है चमच होते हैं, ऐसी सारी बहुत सी crockery होती है next picture is of bathroom this is a bathroom, it has a tub, bucket, mug, mirror, towel, flush toilet etc we bath in the bathroom तो यह जो picture है, यह किस की है, यह bathroom की picture है आपने पहचान लिया ना तो bathroom में क्या-क्या होता है bathroom में होता है tub, bucket, mug, mirror, यानि की आइना, towel, flush toilet etc हम bathroom में ना आते हैं next picture है bedroom की this is a bedroom we take rest and sleep to get fresh in a bedroom it has a bed, cupboards, table lamp, chair etc तो यह एक bedroom की picture है हम bedroom में सोते हैं और आराम करते हैं bedroom में क्या-क्या होता है bed, cupboards, table lamp और chair next picture is of dining room in a dining room there is a dining table with chairs there are cutlery, fruit basket, etc all family members sit together and eat food in this room तो dining room में dining table होता है और dining table के साथ chairs भी होती है family के सभी जो members है वो dining table पर साथ में बैठ कर खाना खाते हैं और यह जो dining room होता है इसमें और क्या-क्या चीज़ें होती है इसमें होता है fruit basket और cutlery cutlery का मतलब होता है जो table, जो आपके जो spoons होते हैं डाइनिंग टेबल के उपर ठीक है, तो वो सब होता है cutlery और यह जो है dining room में सभी जो family members हैं वो साथ में खाना खाते हैं time to pause draw the pictures of five utensils used in the kitchen in your scrapbook तो time to pause में हमें क्या activity दिये आपको kitchen के कोई भी पाच utensils यानि की बरतनों की जो picture है वो अपनी scrapbook में draw करनी है fun activity make a wind chime with some waste materials in the house आपको आपके घर में कोई भी waste material होता है जैसे के moti, ribbons, कोई bell, ठीक है कोई flowers तो ऐसे सभी waste materials को यूज करके एक wind chime बनाना है hang it at the entrance of your house and hear the sweet jingles उसे आप अपने घर का जो entrance है वहाँ पे लगाए और उसकी जो आवाज उसमें से आती है उसको सुनिये a quick recap a house protects us from heat, cold, rain, wild animals and thieves घर जो है वो हमारी रक्षा करता है किससे रक्षा करता है सर्दी, गर्मी, बारिश, जंगली जानवर और चोरों से houses are of two types कच्चा हाउस and पक्का हाउस घर चो होता है वो दो टाइप का होता है कच्चा हाउस और पक्का हाउस there are different rooms in a house like bedroom, kitchen, dining room, etc घर में अलग-अलग type के rooms होते है जैसे की bedroom, kitchen, bathroom, living room, etc तो यहाँ यह chapter खतम होता है I hope यह आपको यह chapter समझाया होगा Thank you